प्यारे बच्चों, I welcome you all to our learning platform Moulding Minds. आज हम Worksheet No.4 पढ़ेंगे and the subject is English and your class is seventh. तो चलिए हम आज की वर्कशीट शुरू करते हैं। आज की वर्कशीट में हमें क्या पढ़ना है, हम पढ़ेंगे the past form of be. हमने इस पहले, इससे पहले वर्कशीट नंबर थर्ड में हमने प्रेजेंट फॉर्म ऑफ बी पढ़ा था, मतलब इज एम आर पढ़ा था। आज हम पढ़ेंगे Was और Were पढ़ेंगे। तो अगर आपको पिछले वाली वर्कशीट देखनी है तो ऊपर दिए गए आई बटन पर आप क्लिक करके वो वर्कशीट भी आप देख सकते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं। Was were is past form of is am are and also use with past tense. Is am are की पास्ट फॉर्म भी है और हम इसे पास्ट टेंस में भी इस्तेमाल करते हैं। तो सबसे पहले कुछ एग्जाम्पल देखने से पहले इसके हम यूज़ देखते हैं, इसको हम कहाँ कहाँ हम यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर लिखा है singular verb was is a past form of is am. Is am की पास्ट फॉर्म है। हाँ, तो हम इसको क्या किस लिए यूज़ करेंगे, हम सिंगुलर नाउन्स के साथ और, और सिंगुलर प्रोनाउंस के साथ हम इसका यूज़ करेंगे। जैसे he was, she was, I was, Ramesh was, Sita was and Virat was, ऐसे। और प्लूरल वर्ब माने वर्ब वर का इस्तेमाल करेंगे हम आर की जगह। You were, they were, we were, animals were, Ram and Shyam were. तो ऐसे आप इसका इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पर कुछ सेंटेंसेस देखते हैं, उनको हम पढ़ते हैं, जिससे आपको और क्लियर आइडिया हो जाएगा। यहाँ पे लिख रखा है look at the following table carefully and read out the sentences aloud. I was, I was hungry yesterday, मैं कल भूखा था। We were in Mumbai last year, हम पिछले साल मुंबई में थे। You were late yesterday, तुम कल देर से आए। He was, he was in Delhi two years ago, वो दो साल पहले दिल्ली में था। She was, she was looking pretty in the party, वो पार्टी में काफ़ी खूबसूरत सुंदर दिख रही थी। It was a rainy day, कल एक बारिश का दिन था, या वह वो बारिश का दिन था। They were present in meeting last month, वो मीटिंग में पिछले महीने उपस्थित थे। तो आप ऐसे इनका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। आप ये ज़रूर नोट करें, जो यहाँ पर यूज़ ऑफ आप हेडिंग डालें, सारी चीज़ें, सब्जेक्ट, वर्कशीट नंबर, डेट डालें, योर क्लास, और आप ये सारा जैसे Was were the past form of, आप ये पूरा अपनी नोटबुक में राइट डाउन करने की कोशिश करें। उसके बाद क्या है, उसके बाद कुछ सेंटेंसेज हैं यहाँ पर और आपको Was और Were का करेक्ट यूज इसमें करना है। The boy dash reading a book, तो आप भी खुद कर सकते हैं क्योंकि आपने ऊपर पढ़ा है। तो जितनी भी नीचे एक्सरसाइज पहले एक बार खुद करके देखें, बाद में आप मेरे आंसर से अपने आंसर्स मैच करें। द बॉय, क्योंकि एक लड़के की बात हो रही है, सिंगुलर है, तो हम यहाँ पर यूज़ करेंगे the boy was reading a book, जो लड़का वो किताब पढ़ रहा था। दे डैश प्लेइंग बैडमिंटन, यहाँ पर देखिए एक से ज़्यादा दिख रहे हैं, तो एक से ज़्यादा मतलब प्लूरल नाउन्स हैं, और सॉरी ये प्लूरल नाउन है, दो एक लड़का है, एक लड़की है, उसकी जगह हमने दे प्रोनाउन यूज़ किया है, तो हम दे प्रोनाउन के लिए भी हम क्या यूज़ करते हैं, वर यूज़ करते हैं। वी डैश ईटिंग, वी हम, यहाँ पर देखिए एक से ज़्यादा जो मेंबर्स दिख रहे हैं वो खाना खा रहे हैं, तो वी के साथ भी हम क्या यूज़ करेंगे, वी वर ईटिंग, हम खाना खा रहे थे। ही, यहाँ पर एक टीचर के बारे में बात की गई है, he was a teacher, was का इस्तेमाल हम करेंगे, वो एक अध्यापक थे। इसके बाद कुछ और एक्सरसाइजेज हैं, complete the paragraph with was and were, इसको भी हम करते हैं। When I was in six class, जब मैं क्लास सिक्स में था, I was a good player of football, my two friends Raman and Sahil. यहाँ पर देखिए रमन, अगर आप सिंगुलर खुद इसको रमन को देखेंगे तो ये सिंगुलर है, साहिल को देखेंगे तो आप सिंगुलर, लेकिन कोई भी दो नाउन्स अगर हम एंड से जोड़ते हैं तो प्लूरल ही हम उसे काउंट करते हैं। या और यहाँ पर टू फ्रेंड्स भी लिखा है आपको हिंट देने के लिए। तो Raman and Sahil were also in our school team, वो भी हमारे स्कूल टीम में थे। Raman was our captain, Raman हमारा कैप्टन था। He was a good cricketer also, वो एक अच्छा क्रिकेटर भी था। आवर टीचर्स, एक से ज़्यादा टीचर्स के बारे में बात की गई है। Our teachers were very good, हमारे जो टीचर्स थे वो बहुत अच्छे थे। They were very helpful also, वो हमारी काफ़ी मदद भी करते थे। तो यहाँ पर आप ऐसे एक्सरसाइज कर सकते हैं। इसके बाद लास्ट एक्सरसाइज बच गई, उसमें आपको क्या करना है, यहाँ पर कुछ सेंटेंसेस दिए गए हैं, कुछ वर्ड्स आपको यहाँ पर प्रोनाउन दिए गए हैं, वॉज और वर बी की पास फॉर्म दी गई, और यहाँ पर उसके साथ हमें जो लास्ट पार्ट जोड़कर हमें सेंटेंस बनाना है। यहाँ पर दो सेंटेंस आपके लिए बनाए गए, जैसे आई के साथ इन्होंने यूज़ किया वॉज हम यूज़ करते हैं, आई के साथ यूज़ किया हमने इसने हैप्पी, I was happy, ठीक है। और उसके बाद इसने यूज़ किया दे, दे के साथ वर का इस्तेमाल किया इसने, दे वर ब्रदर्स, वो भाई थे। तो ऐसे ही बाकी जो यहाँ पर प्रोनाउंस उनके साथ आप बना सकते हो, आप बना सकते हो ही, ही के साथ हम यूज़ करेंगे was, he was a teacher, she was a student, you were in our class, तुम हमारी क्लास में थे, we were happy, sorry we were hungry, हम भूखे थे, and Sonu was in our class, Sonu हमारी क्लास में था। तो यहाँ पर आप ऐसे इस वर्कशीट को कंप्लीट कर सकते हो। लास्ट में आप क्या मैसेज पढ़ सकते हैं, Covid appropriate behaviour, wash your hands with soap and water, soap और यूज़ अ सैनिटाइजर, आप साबुन से अपने हाथों को धोइए और सैनिटाइजर का यूज़ कीजिए। And if you like this video then hit the like button, subscribe our channel, hit the notification bell, share with friends and keep watching and supporting our channel Moulding Minds. जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं आप सबसे अगली वीडियो में।